इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे प्रश्नावली 6.4। 6.4 प्रश्नावली में जितने क्वेश्चन आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहे हैं, ये सारे के सारे क्वेश्चन आज की इस क्लास में आपको बताए जाएंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक देखना है और समझना है, क्योंकि इनसे क्वेश्चन जरूर आते हैं। 6.4 एक्सरसाइज से आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर आते हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक देखना है, समझना है कि क्वेश्चन। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि 6.6 प्रमेय मैंने आज ही आपको एक वीडियो में करवाई है, वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि उसके बिना आपको इस चैप्टर में, इस एक्सरसाइज में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो जाएगी। इसलिए आपको वो वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। प्रमेय नंबर 6.6 का वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखा है, उससे पहले आपको बताना चाहेंगे, मैं हूं शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji. पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख गया है, क्या लिखा है, क्या दिया है, देखते हैं। सबसे पहले पहली लाइन लिखी है कि मान लीजिए, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, मान लीजिए कि त्रिभुज A B C, A B C किसी के समरूप है। किसके समरूप है? डी ई एफ के समरूप है। ऐसा क्वेश्चन में कहा गया है कि त्रिभुज A B C D E F के समरूप है। तो मैंने एक डायग्राम बनाया और एक डायग्राम बनाया और उस त्रिभुज का नाम दे दिया मैंने ए, बी और सी। एक दूसरा त्रिभुज बनाया, उसका नाम दे दिया डी, ई और एफ। समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाएं समानुपाती होती हैं, उनके संगत कोण बराबर होते हैं। अगर आपको ये बातें नहीं पता है तो आपको ट्रायंगल चैप्टर फिर से देखना चाहिए, जो मैंने आपको पूरा पढ़ाया है, एक एक वीडियो बहुत अच्छे से दिया है। इस तरीके से अब ये त्रिभुज इस त्रिभुज के समरूप है, ऐसा कह दिया गया है। ठीक, साथ ही साथ इस त्रिभुज का क्षेत्रफल भी हमें 64 सेंटीमीटर स्क्वायर दे दिया गया है। इस त्रिभुज का क्षेत्रफल भी हमें 121 सेंटीमीटर स्क्वायर दे दिया गया है। हमसे बोला गया है कि यदि ई एफ, ई एफ बराबर भी दे दिया गया है 15.4 सेंटीमीटर, तो हमसे कहा गया है कि बी सी को ज्ञात कीजिए। ये बी सी क्या होगी, और इसकी वैल्यू जो दे रखी है वो 64 है और इसकी वैल्यू जो है वो 121 है। समझ गए बात को? तो हम लोग क्या करते हैं, कल एक हम लोगों ने थ्योरम पढ़ी थी, कल नहीं आज ही पढ़ी थी कि त्रिभुज अगर ए बी सी का क्षेत्रफल है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज क्या नाम है डी ई एफ, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे त्रिभुज D E F, D E F का क्षेत्रफल। दो त्रिभुजों के क्षेत्रफल अगर दे दिए हों तो उनकी संगत भुजाओं का वर्ग अगर कर दिया जाए और अनुपात निकाल दिया जाए तो इसके बराबर होगा। इसका मतलब बी सी तो हम लोग बी सी लिखेंगे और ई एफ तो हम लोग ई एफ लिखेंगे, समझ गए। उसके बाद इसका स्क्वायर लिखेंगे। ये कह रहे थे 6.6 थ्योरम में, समझ गए। तो बताइए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल कितना है, चौंसठ, चौंसठ लिखा, इसका कितना है 121 और इसका कितना है, बी सी की वैल्यू नहीं पता, बी सी हमें निकालनी है। ई एफ की वैल्यू 15.4 है, ध्यान दीजिएगा, और इसके बाद इसका स्क्वायर है। अगर आप इसको सॉल्व करने के लिए जाओगे, इसको सॉल्व करोगे तो आप इसको डिवाइड करोगे, पर आप डिवाइड करोगे तो फिर आपका क्वेश्चन बहुत लेंदी हो जाएगा। देखिए स्क्वायर कभी भी जब दूसरी साइड जाता है तो अपने साथ स्क्वायर की जगह पे अंडर रूट लगाता है। इसका मतलब अंडर रूट 64121, ठीक, इधर होगा बी सी और इधर होगा 15.4, समझ गए। तो अब बताइए चौंसठ के ऊपर अगर अंडर रूट लगा हो तो उसका आंसर कितना आता है, 8 आएगा, क्योंकि 8 को 8 से गुणा करो तो 64 आता है, इसलिए अंडर रूट चौंसठ का मान 8 होगा। अंडर रूट 121 का मान 11 होगा, समझ गए। फिर देखिए बी सी हो गया और अपॉन में क्या लिखा है 15.4। इतनी बात तो आपको समझ में आ ही गई होगी। अब हमें इसको इससे मल्टीप्लाई करना है और इसको इससे मल्टीप्लाई करना है। 11 को बीसी से गुणा किया, 15.4 को 8 से गुणा किया। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप लोग समझते हो सर इंपॉर्टेंट नहीं पढ़ा रहे हैं और क्या पढ़ा रहे हैं ना। अब देखिए ध्यान से, फिर देखिए ये बीसी को बीसी रहने दिया, ये हो गया 15.4 और गुणे में हो गया 8 और बटे में कितना हो गया 11। गुणा गुणा मत करो, बाद में किया जाएगा। 11 से कट जाएगा, 11 एक कम 11, फिर 11 एक कम 11, ठीक है, 11 एक कम कितना होगा 11, फिर दशमलव लगा है और 4 बचेगा, 11 चौको 44 और उसके बाद ये हो गया। अब आपको इन दोनों को क्या कर देना है, गुणा कर देना है। 1.4 को मल्टीप्लाई कर लेते हैं 8 से, मल्टीप्लाई करोगे आठ चौको बत्तीस को दो हासिल लगे तीन, आठ कम आठ, आठ तीन हो गए ग्यारह, दशमलव लगा देंगे यहाँ पर तो आंसर आ जाएगा 11.2 सेंटीमीटर। इस तरीके से आपका ये बीसी आ चुका है। अब आप इसका एक ले लीजिए स्क्रीनशॉट, और ये जो आपको 6.6 थ्योरम पढ़ाई गई थी इससे पिछले वीडियो में, अगर आपने नहीं देखी है तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, आज ही पोस्ट हुआ है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के बाद क्वेश्चन नंबर 2 को। क्वेश्चन नंबर 2 आपको स्क्रीन पर दिख गया होगा, बढ़िया क्वेश्चन है एकदम। क्या लिखा है कि एक समलंब ए बी सी डी, एक समलंब है उसका नाम है ए बी सी डी, ऐसा क्वेश्चन में कह दिया है। तो हम लोगों ने क्या किया, एक समलंब बनाया और उस समलंब का नाम क्या दिया, ए बी सी डी। तो देखिए ध्यान से, इसका नाम ए बी और उसके बाद सी और डी, ठीक है, ये समलंब हो गया। तो हम लोग सबसे पहले लिखेंगे कि क्या-क्या आखिर हमें दिया है। एक समलंब है जिसका नाम है ए बी सी डी, तो लिखने की फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं है। फिर देखो लिखा है जिसमें A B C D के समांतर है।
Hello Sachin Tiwari, hello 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 hello.
ए बी जो है वो सी डी के समांतर है, तो इसका मतलब ये हम लिख लेंगे कि ए बी जो है वो सी डी के समांतर है। ठीक, फिर देखिए क्या करें, करें इसके जो विकर्ण है वो बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। इसका मतलब ये इसका ये और इसका ये एक दूसरे को बिंदु ओ पर कहाँ करते हैं, प्रतिच्छेद करते हैं, काटते हैं। समझ गए। फिर देखिए क्या कह रहे हैं, यदि A B to D C के बराबर हो, ये ए बी जो है वो टू डी सी कहें या सी डी कहें उसके बराबर हो, तो इसको हल कीजिए, क्या सिद्ध कीजिए। हमसे पूछा गया है कि तो फिर ए ओ बी, ए ओ बी कहाँ है, ए ओ बी, ए ओ बी हो गया। फिर उसके बाद सी ओ डी, सी ओ डी के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए, ऐसा हमसे पूछा गया है। ठीक है, कोई बात नहीं, हम लोग निकाल लेंगे। ठीक, अगर हम लोग इस वाले त्रिभुज को देखें, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, इस वाले त्रिभुज को देखें तो ये वाला त्रिभुज ये हो गया और ये वाला त्रिभुज ये हो गया, आपको कलर करने की जरूरत ऐसे नहीं है। ठीक, और हम लोग ये अनुपात निकालना है, तो अगर इस त्रिभुज की कोई एक भुजा ले लें और इसकी कोई एक भुजा ले लें तो ए बी और सी डी ही ले लेंगे। ठीक, अब इतनी बात समझ आ गई। लेकिन पहले ये तो निकालो कि क्या ये दोनों त्रिभुज पहले बताओ कि समरूप हैं कि नहीं। अगर समरूप नहीं है तो फिर ये क्षेत्रफल वाला अनुपात वाला नियम आप नहीं लिख सकते हो। आई बात समझ में? इसलिए अगर आपने डायरेक्ट किया है इस क्वेश्चन को कभी पहले तो डायरेक्ट नहीं करना है। ठीक है, तो देखेंगे सबसे पहले क्या लिखेंगे, लिखेंगे त्रिभुज ए ओ बी, क्या लिखेंगे, त्रिभुज ए ओ बी व त्रिभुज सी ओ डी। पहले ये तो दिखाओ कि ये दोनों समरूप हैं। ठीक, अब देखो ध्यान से, यहां पर अगर देखें तो ये ऐसे ऐसे और ऐसे, इस पे ध्यान दीजिए, ऐसे ऐसे और ऐसे, ऐसे में ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? एकांतर अंतःकोण। अगर दो कोई समांतर रेखाएं हैं और इसको ऐसे ज्वाइन कर दिया जाए तो ये वाला कोण इसके बराबर होता है। ठीक, तो हम लोग लिख सकते हैं कोण क्या लिखेंगे, जो है बी ए ओ या ए लिख दीजिए, नहीं बी ए ओ लिख दीजिए, बी ए ओ बराबर किसके है, बराबर है डी सी ओ के, डी सी ओ के बराबर है। बराबर क्यों है, रीजन अभी लिख दिया जाएगा। सेम वही चीज ये वाला जो है वो इसके क्या है, बराबर है। तो हम लोग लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए, हम लोग लिख सकते हैं कि सी डी ओ लिख सकते हैं, सी डी ओ, या पहले इसको लिख लीजिए ए बी ओ लिख दिया मैंने, A B O is equal to C D O. ठीक, क्यों बराबर है, एकांतर अंतःकोण। ठीक, इसका मतलब हम लोग कह सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, हम लोग कह सकते हैं कि त्रिभुज ए ओ बी जो है, त्रिभुज ए ओ बी जो है वो समरूप है, किसके समरूप है, देखिए ध्यान से, ए वाला सी के बराबर है, सी, ठीक, ए वाला सी के बराबर है, बी वाला डी के बराबर है, तो बी वाला डी के बराबर है, और ओ वाला तो ओ के बराबर है ही, ये वाला कोण इस वाले के बराबर होगा ही क्योंकि शीर्षाभिमुख कोण है। समझ गए। तो अब हम लोग लिख सकते हैं कि अतः अब दीजिए ध्यान यहाँ पर, अतः ए ओ बी का क्षेत्रफल बटे सी ओ डी, सी ओ डी का क्षेत्रफल, क्या लिखोगे आप? ए ओ बी में ए बी आया, ए बी लिखोगे, उसमें सी डी आया, समझ गए, उसका होल स्क्वायर। लेकिन ध्यान दीजिए ए बी की जगह पे तो टू सी डी लिखना है, तो यहाँ हम लिखेंगे टू सी डी और यहाँ लिखेंगे सी डी। सी डी से सी डी कट गया, क्या बचा? बचता है मेरे पास दो बटे एक का होल स्क्वायर, और दो का स्क्वायर चार और इसका एक, अतः अनुपात चार अनुपात एक हो जाएगा। बताइए था कुछ कठिन इस क्वेश्चन में? कुछ भी तो नहीं। इन दोनों को पहले समरूप दिखाया, फिर उसके बाद क्षेत्रफल वाला नियम लगाया। मैंने फिर कहा थ्योरम नंबर 6.6 को जब तक नहीं पढ़ोगे ये आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए आपको प्लेलिस्ट में जाना है, चैप्टर नंबर 6 को देखना है। प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, प्लेलिस्ट वहां मिल जाएगी और 6 नंबर चैप्टर में आपको इसका वीडियो ज़रूर देख लेना है। उम्मीद है ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करेंगे, क्या बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 2 के बाद क्वेश्चन नंबर 3 की। तो इसका तो सबसे पहले ले लीजिए स्क्रीनशॉट, इसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। तो अब हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की, और क्वेश्चन नंबर 3 आपने स्क्रीन पे तो देख ही लिया होगा, क्या लिखा हुआ है? लिखा है आकृति 6.44। तो ये जो आकृति यहाँ आपको दिख रही है, इस आकृति का नाम है 6.44। इसमें लिखा हुआ है एक ही आधार बीसी। तो एक ही आधार बीसी का मतलब ये इसका आधार हो गया। इस आधार पर दो त्रिभुज बने हुए हैं, एक त्रिभुज का नाम है एबीसी और एक त्रिभुज का नाम है बीडी। ये बीसीडी दो त्रिभुज बने हुए हैं, इतना तो आपने समझ ही लिया होगा। फिर देखिए क्या लिखा हुआ है, लिखा है कि यदि एडी बीसी को ओ पर प्रतिच्छेद करे, अगर जो एडी है वो बीसी को, अब एडी को इसका मतलब हमें ज्वाइन करना पड़ेगा, एडी जो है वो बीसी को ओ पर काट दे, अगर ऐसा हो तो देखिए फिर क्या कह रहे हैं। तो कह रहे हैं कि सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज बीसीडी का क्षेत्रफल बराबर ए ओ अपॉन डी ओ। इसका मतलब सबसे पहले हम लिखेंगे कि आखिर हमें क्या दिया है। तो सबसे पहले लिखेंगे कि हमें क्या दिया है। हमें लिखा है, दिया है ए बी सी त्रिभुज है एक, और इस त्रिभुज में जो आधार है वो बी सी इसका दोनों का आधार है, और साथ ही साथ इन्होंने कहा है कि जो बी सी है उसको ओ जो है प्रतिच्छेद कर रहा है। तो दिया है तो किनारे करते हैं हम लोग। सबसे पहले लिखेंगे सिद्ध करना है, ठीक है, क्या लिखेंगे? सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है ध्यान से देखिएगा, ठीक है। लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल, बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर हमें ये प्रूफ करना है कि ए ओ अपॉन डी ओ, ये प्रूफ करना है। कैसे हम लोग इसको करेंगे जरा ध्यान से देखिएगा। अगर बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये आपको त्रिभुज यहाँ पर दिख रहा है, ठीक। अगर इस त्रिभुज में ये इसमें देखिए ध्यान से चतुर्भुज है, ये ऊपर वाला ये त्रिभुज और नीचे वाला ये त्रिभुज, ठीक। अगर इसमें ये लाइन लंब एक खींच दिया जाए तो हम कह सकते हैं कि ये इसका आधार हो जाएगा और ये इसका लंब हो जाएगा। और इस पे भी एक आधार ऐसे जो है, इसके आधार पर एक लंब यहाँ पर भी खींच दिया जाए तो ये इसका क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा और बीसी इसका आधार हो जाएगा। ऐसा हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि जो एओ और डीओ है ये दोनों हमारे लंब नहीं हैं। आई बात समझ में? कल जब हम लोग इस क्वेश्चन को कर रहे थे, आज मैंने वीडियो को थोड़ा सा चेंज किया है और कुछ जल्दी में कुछ प्रॉब्लम हुई, इसकी वजह से हमें इस वीडियो को हटाना पड़ा था। देखिए ध्यान से, तो हमने क्या किया, इसमें हमने की रचना, और रचना में क्या करेंगे देखिए ध्यान से। हम लोग लिखेंगे कि बीसी पर, बीसी पर दो लंब, कौन से लंब, शीर्ष लंब, ध्यान से सुनिएगा, दो शीर्ष लंब, उनका नाम क्या होगा, इसका नाम मैंने देखिए एम दे दिया, और इधर से एक शीर्ष लंब खींच दिया मैंने और इसका नाम मैंने ए एन रखा, ठीक। तो इसका शीर्ष लंब का नाम है ए एम व डी और एन खींचे, ये हम लोगों ने लिख लिया, ठीक। इतनी बात क्लियर समझ में आ गई होगी। इसके बाद हम लोग इसकी उपपत्ति करेंगे या फिर आप चाहो तो हल लिख सकते हो, ठीक। अब ध्यान से सुनिए, हम इस क्वेश्चन को के लिए यहाँ जगह छोड़ते हैं, पहले इधर का करते हैं फिर इधर का करेंगे तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। सुनिए मेरी बात, हम लोग लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल और उसके बाद लिखेंगे त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल, ताकि आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आए। ध्यान से सुनिए, ठीक, लिख दिया मैंने। इसका क्षेत्रफल जब त्रिभुज ए बी सी का निकालेंगे तो लिखेंगे एक बटे दो, आधार कौन है, बी सी है, तो आधार बी सी हो गया। ऊंचाई कौन है, मतलब लंब कौन है, ए एम है, तो बी सी और ये हो गया ए एम। ध्यान से सुनिए, फिर उसके बाद एक बटे दो, इसका भी आधार क्या होगा, बी सी ही होगा, और इसकी जो ऊंचाई होगी उसकी डी ओ होगी, नहीं सॉरी क्या होगी, डी एन होगी। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, डी एन। समझ गया इतनी बात को। बी सी से बी सी कट जाएगा, एक बटे दो से एक बटे दो कट जाएगा, बचेगा क्या, A M upon D N. बताइए बचेगा कि नहीं। लाना तो हमें ए ओ अपॉन डी ओ था, आ गया तो A M upon D N. तो हम फिर क्या करें, अब हम कुछ ऐसा करें कि जिससे ए ओ और डी ओ और ए एम और डी एन आपस में बराबर हो जाएं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ध्यान से सुनिए। ये ए ओ और ए एम, ये हो गया डी ओ और जो है डी एन। हमें अगर ध्यान से हम लोग इसको देखें तो यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बन रहा है।
यहाँ पर भी 90 डिग्री का ही कोण बन रहा है। ये वाला कोण इस वाले कोण के बराबर है, शीर्षाभिमुख कोण। तो हम कह सकते हैं कि जो ये वाला त्रिभुज इतना बड़ा है और जो ये वाला त्रिभुज इतना बड़ा है, दोनों आपस में समरूप हैं। अब कैसे समरूप है देखिए ध्यान से, हम लोग लिखेंगे, अभी इसी को हम लोग खत्म कर देंगे यहाँ से, लिखेंगे त्रिभुज A M D A M O, क्या लिखेंगे ए एम ओ हुआ त्रिभुज। रचना क्यों करनी पड़ी, समझ में आई बात, क्योंकि यहाँ 90 डिग्री पे नहीं था, ठीक है। सो हम लिखें ए एम ओ व त्रिभुज, क्या लिखेंगे डी ओ एन, ठीक, क्या लिखेंगे डी ओ एन या डी एन ओ लिख दीजिए, डी एन ओ में ध्यान से सुनिएगा, कोण जो इसका एम है वो कोण किसके बराबर है, एन के बराबर है। क्यों बराबर है, लिखेंगे प्रत्येक 90 डिग्री। आई बात समझ में। फिर उसके बाद इसका जो कोण ओ है, ठीक है, तो ओ है, उसका नाम चाहो तो लिख सकते हो ए ओ एम या ए ओ एम, वो किसके बराबर है, डी ओ एन के बराबर है, डी ओ एन के बराबर है। क्यों बराबर है, शीर्षाभिमुख कोण है, भिमुख लिखिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा, त्रिभुज A B A M O, क्या लिखेंगे ए एम ओ, वो समरूप है, किसके समरूप है, देखिए ध्यान से, ए वाला डी के बराबर, तो ए वाला डी के बराबर। अगर आपने पहले के वीडियोस मेरे नहीं देखे हैं तो आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगी। एम वाला किसके बराबर, एन के बराबर, तो एन लिखा मैंने डी एन, फिर उसके बाद ओ तो ओ के बराबर। इस प्रकार से ये इसके समरूप हो गया। आई बात समझ में। अब ये मैंने समरूप दिखा दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लिख सकते हैं कि अगर दो त्रिभुज समरूप हैं तो उनकी संगत भुजाएं समानुपाती होती हैं, इसलिए हम लिख सकते हैं कि ए एम, देखिए ध्यान से, अतः देखिए ध्यान से, ए एम अपॉन में डी एन, अपॉन में डी एन, ये इसकी संगत है कि नहीं है बताइए, क्योंकि इसके सामने और इसके सामने, ठीक। अब देखिए ये 90 के सामने कौन है, ए ओ, तो यहाँ लिखेंगे ए ओ, और वो किसके संगत है, 90 के सामने डी ओ, तो ये डी ओ के हो गई संगत। अब A M upon D N को ए ओ अपॉन डी ओ लिख सकते हैं, बस वही कर दिया मैंने ए ओ अपॉन डी ओ। यही तो हमें क्या करना था, प्रूफ करना था। उम्मीद है इतना आपको समझ में आया होगा। इसके बाद हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 4 की, और क्वेश्चन नंबर 4 अच्छे से आप देख लीजिएगा, इसके बाद हम लोग उसी की बात करने वाले हैं। उम्मीद है इतना समझ में आया होगा। क्वेश्चन में कोई दम नहीं थी, बस इतना था कि ध्यान देना था यहाँ 90 और 90 डिग्री का।
जब इस क्वेश्चन को हम कल कर रहे थे तो वहाँ पर 90 डिग्री को ध्यान में नहीं रखा गया था, इस वजह से वीडियो को चेंज करना पड़ा। तो चलिए अभी आप इसका ले लीजिए स्क्रीनशॉट। इसके बाद बात करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 की। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर 4 को, और क्वेश्चन नंबर 4 आपको स्क्रीन पर दिख गया होगा। क्या लिखा हुआ है? लिखा है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल बराबर हो, दो कोई समरूप त्रिभुज है, एक त्रिभुज मैंने मान लिया कि ए बी सी, तो इसका नाम मैंने रख दिया ए बी और सी। एक दूसरा त्रिभुज मान लिया और उसका नाम मैंने रख दिया पी क्यू और आर, कुछ भी आप रख सकते हो, उसका नाम रख दिया मैंने पी क्यू आर। कह रहे हैं कि इनके क्षेत्रफल बराबर हैं, तो सिद्ध करो कि वे सर्वांगसम होते हैं। सर्वांगसम मतलब कि इनके सभी अंग आपस में क्या हैं, बराबर हैं, ये प्रूफ करना है। तो देखिए ध्यान से, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे कि आखिर हमें क्या दिया गया है। ठीक, हमें दिया गया है, ध्यान से सुनिएगा, हमें दिया गया है कि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, तो हम लोग लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल जो कि किसके बराबर है, पी क्यू आर के बराबर है। पी क्यू बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन अगर आपने इससे पहले कभी नहीं लगाया है तो आपको प्रॉब्लम होगी। फिर उसके बाद हमें सिद्ध क्या करना है, ध्यान दीजिए, हमें यह सिद्ध करना है कि जो त्रिभुज ए बी सी है वो सर्वांगसम है। ऐसे चिन्ह होता है सर्वांगसम का। किसके सर्वांगसम है? पी क्यू आर के सर्वांगसम है, पी क्यू आर के सर्वांगसम है, ऐसा हमें प्रूफ करना है। कोई बात नहीं, अब हम लोग इसको कैसे हल करेंगे, यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं हल, ध्यान दीजिएगा ध्यान से। ठीक, हम लोग लिखेंगे कि अगर इनका क्षेत्रफल, देखिए ध्यान से, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, एक थ्योरम होती है त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल और त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल अगर हमें निकालना हो तो हम क्या लिखेंगे, इनकी संगत भुजाओं के वर्ग के, इनकी संगत भुजाओं के वर्ग के अनुपात के बराबर होता है। अर्थात यहां लिखेंगे हम ए बी और अपॉन में लिखेंगे P Q, A B P Q, यहां लिखेंगे पी क्यू और इसका हम करेंगे वर्ग। ठीक, फिर करेंगे बी सी, तो हमने बी सी लिखा, अपॉन में लिखेंगे क्यू आर। देखिए ध्यान से एक बात बता दें, अगर आप कंटिन्यू लगातार पिछले वीडियोस को देखते हुए आ रहे हैं तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। बीच से टपक पड़ोगे तो फिर ऐसे ही किनारे हो जाओगे, वीडियो छोड़कर बैठ जाओगे। ठीक, फिर उसके बाद देखो, फिर ये वाली भुजा इसके बराबर दिखा दी, ए सी को पी आर के बराबर दिखाया। ठीक, कमी हम में नहीं, कमी आप में हो सकती है अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि वजह है कि आपने शुरू से ध्यान नहीं दिया। ठीक, अगर आप ध्यान शुरू से दो, दोगे तो फिर समझ में आएगा सब। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो जरा ध्यान से, इसका और इसका क्षेत्रफल बराबर है, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं कि त्रिभुज जो ए बी सी का क्षेत्रफल है वो त्रिभुज पी क्यू आर के बराबर है। तो इस पी क्यू आर की जगह पे क्या ए बी सी लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हो। थोड़ा सा अलग तरीके हैं हमारे बताने के। और ये स्क्वायर, ठीक, और इसको लिख सकते हो क्यू आर, ठीक, और इसको लिख सकते हो A C upon P R. बस वही तो छाप दिया। ये कट जाएगा तो यहाँ आएगा एक, ये हो जाएगा A B upon P Q, ये हो जाएगा B C upon Q R, ये हो जाएगा ए सी और अपॉन में पी आर, ठीक, और इनका रहेगा होल स्क्वायर, ठीक। अब ध्यान से देखिए, ये वाला भी एक के बराबर है, ये वाला भी एक के बराबर है और ये वाला भी एक के बराबर है, कह सकते हो एक के बराबर है। तो हम क्या कह सकते हैं कि इसे फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ मान लें, पर क्या करोगे इतना सब कुछ, हमें इसको इसके बराबर मैंने लिखा और लिखने के बाद हम स्क्वायर इधर लगाएंगे तो अंडर रूट लगेगा। इसका मतलब कि इस सबका स्क्वायर खत्म हो जाएगा और एक के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब हम लोग लिख सकते हैं वन। ध्यान दीजिए, अगर इसको इसके बराबर मैंने लिखा, चलो एक लिख के दिखा देते हैं, ठीक। स्क्वायर हटाओगे, अंडर रूट लगाओगे, अंडर रूट से वन के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसका मतलब ये एक के बराबर होगा। इसी प्रकार ये भी और इसी प्रकार ये भी, तो ये A B upon P Q हो जाएगा, ये B C upon Q R हो जाएगा और ये A C upon P R हो जाएगा। बताइए, अब देखिए इसको इसके साथ कर दो मल्टीप्लाई, तो हम कह सकते हैं कि ए बी बराबर पी क्यू हो जाएगा कि नहीं, अगर आपने इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो हम लोग लिख देंगे कि अतः ए बी जो है वो पी क्यू के बराबर होगा। अगर हम इसको एक के बराबर ले लें और आपस में मल्टीप्लाई कर दें इसको इसके साथ, जैसे कि ऐसे इसको इसके साथ किया तो ए बी पी क्यू बराबर, वैसे ही बी सी और क्यू आर भी बराबर, बी सी और क्यू आर भी बराबर, ठीक उसी प्रकार ए सी और पी आर भी बराबर, बराबर। अब ये देखिए ए बी जो है वो पी क्यू के बराबर, बी सी जो है वो क्यू आर के बराबर, ए सी जो है वो पी आर के बराबर और ये बी सी क्यू आर के बराबर, तीनों भुजाएं बराबर दिख गई कि नहीं? इसका मतलब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं, समरूप तो हैं ही, सर्वांगसम भी हो गए। समझ गए? तो हम लोग लिखेंगे अतः त्रिभुज ए बी सी के सभी अंग क्या हैं? समान हैं। किसके साथ समान हैं? क्यों मेरे भाई, किसके साथ समान है? पी क्यू आर के साथ समान है। उम्मीद है इतना समझ में आया होगा। आज का कोड वर्ड है, आज का कोड वर्ड है स्माइली, ठीक है। आपको अच्छे से स्माइली सेंड करना है ताकि मुझे पता चलेगा कि आप लास्ट तक देखते हुए आए हो। और स्माइली के साथ लिखना है I have done, अगर आपने ये लिखा तो समझ में आएगा मुझे कि आप अंत तक देखते हुए आए हो, तो मुझे भी थोड़ा सा अच्छा लगेगा। इसका आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट। इसके बाद हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में question number 5, question number 6, question number 7, question number 8 और क्वेश्चन नंबर 9 के साथ। 8 और 9 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक नंबर के लिए बहुविकल्पी आपके एग्जाम में आते हैं। तो अभी थोड़ा सा हम बहुत ज़्यादा थके हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे 5 6 7 8 9 के साथ। अभी हम लोग करेंगे इस क्लास को ख़त्म। दो वीडियो में 6.4 एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है, हो जाएगी मतलब जब अभी आएगी तो। इस तरीके से वीडियो को अंत करते हैं वीडियो का। और अब धीरे धीरे ना आपको सब ट्रायंगल वाला समझ में आने लगा है। तो अभी इसके बाद 6.5 में बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, उनको भी हम लोग करेंगे। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक, मेहनत करते रहिए।